आज मैं आपके लिए बनाने वाली हूँ शाक्षुका शाक्षुका एक easy और healthy breakfast recipe होती है जो कि एक one skillet dish होती है इस dish को आप onions, garlic, spices, tomatoes, peppers और post eggs के combination के साथ बना सकते हैं इसको आप lunch या पर dinner दोनों में खा सकते हैं आज मैं आपको दिखाने वाली हूँ शाक्षुका बराने का एक अलग देसी तरीका तो प्लीज इस वीडियो को end तक जरूर देखें क्योंकि इसको different countries में अलग-अलग तरीके से बनाया जाता है तो हम भी इसको एक अलग तरीके से ठ्राई करने वाले हैं तो चलिए जल्दी से देख लेते हैं इसकी रेसिपी और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो फ्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को ज़रू सब्सक्राइब करें और लेटेस नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करें सबसे पहले हमें एक फ्राई पैन में ओईल हीट कर लेंगे ओईल हीट हो जाने के बाद हम इसमें एट करेंगे बारी कटी हुई लेसन गैस का फ्लेम हमें मीडियम पे रखना है और लेसन को हमें हलका ब्राउन होने तक फ्राई करना है लेसन का कलर यहां पे लाइट ब्राउन हो चुका है अब इस स्टेच पे हम इसमें एट करेंगे बारी कटेवे प्यास प्यास को भी हमें हलका ब्राउन होने तक सौटे कर लेना है प्यास एट करने के दो मिनिट बाद हम इसमें एट करेंगे ग्रीन चुलीस प्यास को सौटे करते हुए हमें टोटल पांच मिनिट हो चुके हैं जैसे कि आप देख सकते हैं प्यास का कलर चेंज हो चुका है इसमें हलका लाइट ब्राउन कलर आ चुका है अब इस स्टेच पे हम इसमें एट करने वाले हैं चौप की हुए टमेटोस टमेटोस को हमें अच्छे तरीके से मिल्ट होने तक सौटी करना है हम यहाँ पे स्पैशुला की मदद से टमेटोस को थोड़ा सा मैश कर लेंगे आप यहाँ पे देख सकते हैं जो टमेटोस में से मॉइस्चर था वो काफी हद तक रिडियूस हो चुका है सो इस स्टेच पे हम इसमें एट कर देंगे कैपसिकम याने की ग्रीन बेल पिपर कैपसिकम को हमें बहुत अच्छे से कुक करना है बहुत कैफली कुक करना है उस स्टेच तक जहाँ पे यह ना ज़दा सॉफ्ट रह जाए और ना ही कच्चे रह जाए तो इस बात का ध्यान रखे तो इस स्टेच पे हम इसे फाइव मिनिट्स के लिए मीडियम फ्लेम पे कवर करके कुक करेंगे पाच मिनिट्स हो चुके हैं अब हम कवर को हटा के देखते हैं हमारे कैपसिकम जो है वो अच्छे से कुक हो गये है वो थोड़े से सॉफ्ट भी हो गये है और ना ही अंडर कुक है तो हमें इस कंजिस्टेंसी तक कैपसिकम को सॉटे करना है या फिर कुक करना है अब इसके बाद हम इसमें add करने वाले हैं tomato puree शाक्षुका जो होती है वो थोड़ी से gravy वाली dish होती है इसलिए हमने इसमें tomato को दो portions में add किया है एक तो हमने इसमें chopped tomatoes एड किये हैं और दूसरा हमने इसमें tomato puree एड किया है क्योंकि इसमें tomato जादा use होता है सो हमें यहां पे टमेटोस को अच्छे से कुक कर लेना है अब हम इसमें एट करेंगे हमारे सूखे मसाले सबसे पहले हम इसमें एट करेंगे रेट चिली पाउडर याने की लालमिच पाउडर उसके बाद इसमें हम एट करेंगे कश्मीरी लालमिच पाउडर फिर हल्दी पाउडर जीरा पाउडर और लास्ट में नमक नमक आप अपने स्वादनुसार एड़ कर सकते हैं अब इन सभी को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है नमक एड़ करने की वज़े से हमारा जो कुकिंग प्रोसेस है वो और थोड़ा सा फास्ट हो जाएगा और जो टमाटर है वो और जल्दी कुक हो जाएंगे अब इन सभी को हमें अच्छे से पकाना है जैसे कि आप यहां पे देख सकते हैं जो हमारा मसाला है उसमें से ओयल सेपरेट हो चुका है इसका मतलब हमारा जो मसाला है वो तयार हो चुका है वो अच्छे से पक चुका है सो अब हमारी ग्रेवी अल्मोस्ट तयार हो चुकी है इसमें हम water एट करने वाले हैं बहुत जल्दी मुझे टोटल 20 मिनिट लगे हैं इस मसाले को medium flame में पकाने में हमारा मसाला ready हो चुका है अब हम इसमें water एट करेंगे आपको जैसी ग्रेवी चाहिए ग्रेवी की consistency चाहिए आप उस हिसाब से इसमें water एट कर सकते हैं water एट करने के बाद हम इसमें एट करेंगे थोड़ा सा sugar यानि की चीनी मिठास के लिए चीनी एट करने की वज़े से इसमें tomato का जो एक खटापन होता है वो भी थोड़ा सा चला जाता है अब हम इस ग्रेवी को दो मिनिट के लिए high flame पे cover करके पकाएंगे जब तक कि इसमें एक अच्छा उबाल आ जाए सो दो मिनिट हो चुके है जैसे कि आप देख सकते हैं हमारा जो ग्रेवी है वो अच्छे से बॉयल हो रहा है तो इस टेज पे हम इसमें add कर रहे हैं mixed herbs इसको अच्छे से mix कर ले mix herbs add करने के बाद और दो मिनिट तक हमें इसे पकाना है high flame पे अब spatula की मदद से ग्रेवी में हम कटोरी जैसा बना लेंगे अब इसमें हम एक एक अंडे तोड़के add कर देंगे सो ये हमने इसमें बना लिया second कटोरी जैसा एक जगा बना ली हमने fry pan में इसमें हम second अंडे को तोड़के add कर देंगे ऐसे ही आप जितने अंडे इसमें चाहे add कर सकते हैं मैं या पे चार अंडे add करने वाली हूँ पस ये ध्यान रखे कि आप spatula की मदद से या फिर जो भी आप use कर रहे हैं उसकी मदद से या फिर एक spoon की मदद से आप इसमें थोड़ा सा जगा बना ले gravy को हटा ले और direct fry pan में आप अंडे को add करें सो मैंने सारे eggs इसमें add कर दिये हैं अब इसके उपर मैं sprinkle करूँगी थोड़ा सा pepper powder, black pepper powder add करूँगी मैं और उसके बाद मैं इसमें add करने वाली हूँ chopped coriander leaves यानि की chopped धनिया पत्ते अब हम इसको कुछ देर के लिए cover कर देंगे ताकि जो eggs है वो अच्छे से cook हो जाए, पोज्ट हो जाए तो जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे eggs अच्छे से पोज्ट हो चुके हैं So friends हमारा yummy शक्षुका ready हो चुका है इसे आप breakfast, lunch या फिर dinner तीनों में खा सकते हैं अगर आपके घर में कोई guest आते हैं तो जटपट इसे बना लीजी और अपने guest को serve कीजी ए गर्मा गर्म वो इसे जरूर पसंद करेंगे और आप मुझे बताइए कि आपको इस recipe कैसी लगी आप ज़रूर अपने घर में इसे try करें और मुझे अपने feedback दे और अगर आपको इस recipe अच्छी लगती है तो please मेरे वीडियो को like करें, share करें और मेरे चैनल को ज़रूर subscribe करें और मैं आपसे मिलूंगी अगरे वीडियो में एक नई recipe के साथ